तो हमें गिवन है कि हमारे पास में एक सर्कल है यह हमारा एक बड़ा सर्कल है ठीक है उसके बाद हमारे पास इस सर्कल का सेंटर क्या है इस सर्कल का सेंटर है हमारे पास में 0, 3 तो अगेन हम देखेंगे यहाँ से इस सर्कल की एक वैकशन का जाएगी अब हमें बतानए है कि number of rational points on the circle let's say मैं बोलता हूं कि यह एक point है हमारे पास में A, B, इस A, B point के लिए क्या होगा, let's see यह दोनों क्या है, rational points है, है ना, तो अब हमारी radius क्या हो जाएगी, radius हो जाएगी, square root of A square plus B minus root 3 का square, अब मैं क्या करता हूँ, अब मुझे पता ही, यह कह है, point 0, root 3, और radius कितनी है, इसकी, 2 के equal, तो मैं क्या करता हूँ, मैं एक बर coordinate axis ट्रॉ करता हूँ, तो coordinate axis कैसी होगी, यह हमारी coordinate axis होगी, ठीक है, इस तरीके से, अब अगीन मैंने बोला, कि यह एक point है, यह point है, यह point है, A, B, जिसके दोनों coordinates के हैं, rational ह ठीक है, अब मैं एक और line, x-axis के parallel, 0, root 3 से pass कराता हूँ, ठीक है, अब इस line के उपर, मैं A से ऐसे perpendicular draw करता हूँ, तो मैंने ऐसे draw कर दिया, ठीक है, अब इस point की, यह हमारे गए, 0, root 3, तो अगेन अगर हम यहाँ से देखेंगे, तो यह distance किते होगी, यह point का x-coordinate है, इसका है 0, तो यह हो गई, simply, एक एक बर, अब यहाँ पर, अगर मैं देखुँगा, तो यहाँ पर, एक और point है, हमारे पास है, तो हमारे पास, और कितने points हो सकते हैं, तो एक और points होगा ही, होगा, वो कैसे, see, again मैं अगर इस side में a और जाओं, ऐसे, जैसे इस side में a गया, मैं इस side में जाओंगा, तो मेरे पास क्या होगा, coordinate 1 होगा, minus a, है न, और अगर minus a होगा, उसमें, तो y क्या होगा, उसका, root 3 ही होगा, तो यह वाला जो हमारा point होगा, similar, इसके coordinates क्या होगा, minus a, b, okay, तो इस point क के लिए भी मैं क्या बोल सकता हूँ, कि अगर हम देखेंगे, तो projection डालूँगा, जब मैं ऐसे, तो इस projection की length किती हो जाएगी, b minus root 3, और इस projection की length किती हो जाएगी, equal to a, यह a हो जाएगी, तो means, अगर मेरा एक point यहाँ पे a, b ऐसा है, इसकी हमारी क्याए, 0, root 3 से distance किसके को ले a square plus b minus root 3, b के सपल, तो similarly, एक दूसरा point minus a, b b होगा ही, होगा, ठीक है, now, अब point आता है, हमें पता है, b minus root 3 क्या है, एक irrational number है, this number is irrational, तो हम a square और a square क्या है, rational number है, तो एक rational और irrational number का sum के आता है, एक irrational number होता है, इसका square root भी एक irrational number होगा, तो means जो हमारी radius है, वो rational है, तो इन दू points पर तो हमारी क्या होगी, radius equal हो जाएगी, but similarly, ये radius दुबार हमारी, जैसे अगर कोई ये सोचे, जैसे हम उपर गए तो हमें एक point मिला, similarly, नीचे जाने पर भी तो एक point मिल सकता है न, ऐसा लोग बोल सकते है, तो अगर हम नीचे जा बी माइनस रूट 3, तो ये रूट 3 माइनस भी थोड़ी हो रहा है, दिकत होती, अब हमारी जो बी माइनस रूट 3 है, मतलब irrational number का square क्या होना चाहिए, हमिशा बी माइनस रूट 3 के square के equal, तो यहाँ वाला जो point होगा, उसके लिए जो हमारा y कॉडिनेट में change होगा, वो same न बी माइनस रूट 3, तो यहाँ बी माइनस रूट 3, तो यहाँ पर जो point आएगा, उसके लिए भी क्या हो जाएगा, इर्रेशनल हो जाएगा y कॉडिनेट, तो means हमारे पास maximum क्या हो सकते हैं, दो ही ऐसे point हो सकते हैं, जिसके लिए क्या होगा, कॉडिनेट से रेशनल होगे, तो हमारे दो point हैं, यतना हमें पता हैं, तो obviously दो point हैं, और at most भी दो ही हो सकते हैं, तो B और C is correct answer.